आपको प्रैक्टिसिंग डेली करनी है टारगेट बनाकर। मतलब आपको आज जिस दिन आपने फॉर्म भर दिया उसी दिन से ये सोच लें कि मेरा एक दिन कम हो गया, जो मेरे लिए बहुत बड़ा नुकसान है। स्टार्टिंग में टारगेट बनाओ आधा घंटा पढ़ने का, बस कि मैं आधा घंटा पढ़ूंगा। एक हफ्ता वो टारगेट आपने चला लिया, अच्छा लग रहा भाई, बस आधा घंटा तो पढ़ना। एक हफ्ते के बाद उसकी टाइमिंग बढ़ा दो, पौन घंटा कर दो। अपने कुछ रूल्स बनाओ भाई और उन्हें फॉलो भी करो। रूल्स का मतलब मैं एग्जाम्पल देता हूँ, जैसे मैंने रूल बनाया भाई मैं जो हूँ अगर पढ़ूंगा तो जो मैंने पढ़ा उसे मैं लिख कर भी देखूंगा। हेलो भाई students, how are you all, कैसे हो आप? दिल से सभी को नमस्कार। मेरा नाम है गौरव। पिछले तेरह साल से एज ए टीचर मैं अपने स्टूडेंट्स को गाइड कर रहा हूँ, कभी ऑफलाइन तो कभी ऑनलाइन। हज़ारों बच्चे मेरे से कांटेक्ट करते हैं किस चीज़ को लेकर, गवर्नमेंट एग्जाम्स को लेकर या फिर अपने पर्सनल एग्ज़ाम को लेकर जो कि अकेडमिक एग्ज़ाम्स होते हैं। दोस्तों कैसे हम किसी Government Job को अचीव कर सकते हैं, कैसे, क्या क्या चीज़ें हैं जो हमें ध्यान रखनी चाहिए when you are preparing for government exam, when you are preparing for जी हाँ कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स। अब आइए जानते हैं अपनी इस वीडियो में कुछ चीज़ें हैं जो स्टेप बाय स्टेप आपको फॉलो करनी है। एंड I guarantee you, अगर आप ये चीज़ें सब नोट कर लेते हैं तो आपकी पहले ही अटैम्प्ट में Government Job लग सकती है। जी हाँ दोस्तों, एक कहावत आपने सुनी होगी कि ये आदमी अपनी जुएं खुद नहीं देख सकता, अपने लिए खुद नहीं। कोई हलवाई जो है मिठाई बनाता है खुद नहीं खाता, देखा ना, बावर्ची जो खाना अच्छा बनाता है खुद नहीं कभी खाते, खुद किसी और के हाथ का बना हुआ खाना खाते हैं। हमारा भी सिर्फ ऐसा ही है कि हम जो चीज़ आपको बता देंगे आप उसका बेनिफिट ले सकते हो, हम खुद नहीं ले सकते। वीडियो को लास्ट तक जरूर से देखना। Today I have eight best tips for government exams twenty twenty three। अगर आप भी जाना चाहते हो, गवर्नमेंट एग्जाम पाना चाहते हो, और आपको ज़रूर से ये वीडियो लास्ट तक देख लेनी चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो चलिए शुरू करते हैं। पहले पॉइंट पर बात करते हैं। सबसे पहला पॉइंट है कीप योर सेल्फ अपडेटेड। भाई तू कहाँ जा रहा है, तू यहीं रुक भाई, तू कहाँ भाग रहा है। कीप योर सेल्फ अपडेटेड। अब प्रॉब्लम यही है हमारी, हम अपने आप को अपडेट ही नहीं रखते। मेरा काम है मैं आपके लिए government jobs update, exam update ये लाता रहता हूँ, क्योंकि मुझे पता है मेरे चैनल पर जो है after twelfth pass out students ज़्यादा है और उनका मैक्सिमम का ड्रीम रहता है कि कोई एक Government Job मिल जाए, किसी भी तरह हम एक सरकारी दामाद बन जाए। तो आप भी बन सकते हो सरकारी दामाद, लेकिन वीडियो को लास्ट तक देखने के बाद। दोस्तों मैं आपको बता दूं, सबसे पहला पॉइंट है कीप योर सेल्फ अपडेट। आपको अपने आप को अपडेट रखना है। अपने आप को अपडेट रखने का मतलब ये है कि एग्ज़ाम्स कब है, समझ रहे हो ना, एग्ज़ाम में क्या क्या सिलेबस आएगा, किस तरह की बुक्स अच्छी हैं, कैसे पढ़ना चाहिए, इसे कहते हैं अपने आप को अपडेट रखना। ये नहीं है कि पता लगा तुम्हारे बराबर वाले घर में आग लग रही है और तुम सो रहे हो, तुम्हें टेंशन ही नहीं है। नहीं, अपडेट रहना है। सेकंड है कीप योर सेल्फ कॉन्फिडेंट। अपने अंदर एक कॉन्फिडेंस भी लाना। बहुत बार हमें ऐसा लगता है कि यार ट्वेल्थ में तो मेरे पचपन परसेंट आए थे, अब मैं कहाँ से Government Job अचीव कर लूँगा। इतने मेरा फ्रेंड है एट्टी परसेंट आए थे, वो भी तैयारी कर रहा है। एक मेरा दूसरा फ्रेंड है, इसके नाइन्टी परसेंट आए थे, वो भी तैयारी कर रहा है। मामा की लड़की है, उसके तो नाइन्टी एट आए थे, उसकी भी जॉब नहीं निकली, तो मेरी कैसे निकल जाएगी।
ये जो इनकॉन्फिडेंस होता है ना, ये कहीं ना कहीं आपको जो कमी लगती है वो बहुत गलत है। देखो, Government Job पाने के लिए मैटर ये नहीं करता कि आपके ट्वेल्थ में कितने परसेंट आए, टेंथ में कितने परसेंट आए, ये भी मैटर नहीं करता कि आप कितने इंटेलिजेंट हो। मैटर करता है आपका लक, आपका कॉन्फिडेंस, आपकी टाइमिंग। सबसे बड़ा रोल टाइमिंग का है। बहुत बार ऐसा होता है एग्ज़ाम में सब कुछ आते हुए भी हम नहीं कर पाते। कभी कभार कॉन्फिडेंस लूज हो जाता है, कभी कभार आदमी हाइपर हो जाता है, कभी कभार आदमी पैनिक हो जाता है, कभी लेट हो जाता है। तो इस सब की पीछे है डेस्टिनी और टाइमिंग। तो आपको अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखना है। जिस भी एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे हो, हाँ मैं कर लूँगा इसको, मैं अपने आप को अपडेट रखता हूँ, मैं कर सकता हूँ, ये मुझे पता है, ये आप रखेंगे तो डेफिनेट होगा। नेक्स्ट आता है कीप डेली प्रैक्टिसिंग। अब देखो, चाहे आप दिन में पंद्रह मिनट पढ़ो, पाँच मिनट पढ़ो, अगर आपने कोई टारगेट बनाया तो टारगेट बना के पढ़ना ज़रूरी है। मान लीजिए आपने एक फॉर्म भरा Government Job का और आपको पता है कि after five month there will be exam, तो आपको ये लगेगा कि पाँच महीने बाद तो एग्ज़ाम है, हैं मैं क्या करूं, अभी तो बहुत टाइम पड़ा है, चलो पढ़ लेंगे। नेक्स्ट मंथ चार महीने बचे हैं, पढ़ लेंगे, तीन महीने बचे हैं, पढ़ लेंगे। दोस्तों ऐसे कर करके एक महीना बचेगा और जब आप तैयारी करना शुरू करोगे तो वो एक महीना पंद्रह दिन में तब्दील हो जाएगा। This is not good for you. ये जो अगला पॉइंट है ये इसी पर ही बेस्ड है, क्रिएट ए टारगेट। आपको प्रैक्टिसिंग डेली करनी है टारगेट बनाकर। मतलब आपको आज जिस दिन आपने फॉर्म भर दिया उसी दिन से ये सोच लें कि मेरा एक दिन कम हो गया, जो मेरे लिए बहुत बड़ा नुकसान है। आपको डेली तैयारी करनी है, पढ़ाई करनी है। जब भी अपना टारगेट बनाए, स्टार्टिंग में ईजी टारगेट बनाए। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी के लिए फॉर्म भरते हैं, बुक भी ले आते हैं मार्केट से, क्योंकि पापा मम्मी को पैसे देने हैं, हमारा तो कोई खर्चा नहीं है। तैयारी के लिए बुक ले आते हैं, पढ़ना शुरू कर देते हैं, टारगेट बनाते हैं, भाई मैं ना दो घंटे रोज़ पढ़ूंगा, तीन घंटे रोज़ पढ़ूंगा, एक घंटा इंग्लिश, एक घंटा मैथ, एक घंटा जी के, डेली पढ़ना है मुझे। अब होता क्या है कि पहले कभी इतनी पढ़ाई की नहीं, अब एकदम तीन घंटे का तुमने टारगेट बना लिया तो ज़्यादा से एक दिन चला पाओगे या दो दिन या तीन दिन, उसके बाद तुम पड़ जाओगे ढीले। बिल्कुल बेटा, समझ रहे हो मेरी बात को? तो मतलब क्या है कहने का कि आपको ढीले नहीं पड़ना है, आपको पहले ही जो टारगेट्स हैं वो बनाने हैं बहुत ईजी। स्टार्टिंग में टारगेट बनाओ आधा घंटा पढ़ने का, बस कि मैं आधा घंटा पढ़ूंगा। एक हफ्ता वो टारगेट आपने चला लिया, अच्छा लग रहा भाई, बस आधा घंटा तो पढ़ना। एक हफ्ते के बाद उसकी टाइमिंग बढ़ा दो, पौन घंटा कर दो, फिर एक घंटा, फिर डेढ़ घंटा। जिस चीज़ में इंटरेस्ट लगे उस सब्जेक्ट को पहले पढ़ो, जो तुम्हारी डिफिकल्ट लगे उस सब्जेक्ट को लास्ट में पढ़ो। इस तरह के टारगेट से आपका काम चलेगा। और टारगेट्स कभी भी लॉन्ग टर्म नहीं बनाने चाहिए, टारगेट बनाने चाहिए शॉर्ट टर्म। किस तरह? पहले टारगेट बनाओ वीकली।
फिर बनाओ मंथली, फिर बनाओ क्वार्टरली, फिर बनाओ हाफ ईयरली। इस तरह के टारगेट्स बनने चाहिए और उससे भी अलावा डेली का टारगेट बनाना चाहिए। तो ये टारगेट्स आपको आपकी मंजिल तक पहुंचाते हैं। जैसे हमें डेली का नियम नियम जिसको हम कहते हैं वो ज़रूरी है। नेक्स्ट आता है make yourself own rules and follow them. अपने कुछ रूल्स बनाओ भाई और उन्हें फॉलो भी करो। रूल्स का मतलब मैं एग्जांपल देता हूँ, जैसे मैंने रूल बनाया कि भाई मैं जो हूँ अगर पढ़ूँगा तो जो मैंने पढ़ा उसे मैं लिख कर भी देखूँगा, जिससे कि मेरी प्रैक्टिस हो। और मैं हर वीक एक मॉक टेस्ट भी दूंगा, यानी कि लिख कर अपने एक टेस्ट वगैरह भी देना चाहूँगा। मुझे पता है मैं अपनी इंग्लिश भी वीक, मतलब कुछ भी आपको अपना एक रूल बनाना है और उस पर अमल करना है। जब हम अपना कोई रूल बनाते हैं और उसे फॉलो करते हैं तो हमें हमारा खुद का कॉन्फिडेंस अप होता है, हम खुद में इम्प्रूव कर पाते हैं। ये बहुत बड़ी चीज़ है। जो बड़े लोग होते हैं ना वो ये काम करते हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ। नेक्स्ट आता है choose the exams according to your interest. मैंने कहा ना अभी मैं ये बात तो मैं हर बार कहता हूँ, बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, रेलवे का फॉर्म निकला उसमें ही भर दिया, अकाउंट्स की जॉब का निकला उसमें भी भर दिया, एसएससी जीडी का निकला वो भी भर दिया, बैंक का निकला वो भी भर दिया। क्या करना है, एग्ज़ाम तो देना है, दे लेंगे, चार सौ पाँच सौ रुपये तो लगे। आप ये मत देखो कि एग्ज़ाम ही देना, ये देखो कि सबका एग्ज़ाम का पैटर्न अलग अलग होता है, सबका सिलेबस अलग अलग होता है, जिस कारण से आपका जो कॉन्फिडेंस है वो लूज़ हो जाएगा। आप देखे तो आ रहे हो बैंक की तैयारी, मिक्स हो जाएगा सब। एक एग्ज़ाम को टारगेट बनाओ, उसकी प्रिपरेशंस करो, उसका ही एग्ज़ाम दो, और अगर नहीं निकला तो अगली बार भी उसी का एग्ज़ाम दो। देखो कैसी नहीं तरक्की लगती है आपकी। तो ये तरीका होता है अप्लाई राइट, ठीक है। तो उसी उसे ही आप अप्लाई करें, ये चीज़ ध्यान रखें। Have complete book knowledge and social knowledge. देखो complete book knowledge social knowledge का मतलब ये तो ये थे कि भाई आप सभी के सभी टिप्स को फॉलो करो। जो बुक से आप लाए हो उस बुक को कंप्लीट रीड एंड आउट करना है। अगर मार्केट में बुक लेने जाते हो तो बुक उतनी ही लो जितना आप पढ़ सको। कुछ बच्चों को मैंने देखा है इतनी सारी बुक्स ले आते हैं, क्या कर रहा हूँ Government Job की तैयारी कर रहा हूँ, पढ़ उसमें से एक भी नहीं पाते हैं अच्छे से। They are only wasting their time and their parents money, जो मैं आपको कभी भी नहीं कहूँगा। मैं आपको बस यही कहूँगा कि खुद पर कॉन्फिडेंस, बिलीव, कंटिन्यूस आपको प्रिपरेशन रखनी है। चाहे आप यूट्यूब से पढ़ें, चाहे आप बुक से पढ़ें, चाहे आप अपने नोट्स बनाकर पढ़ें, आप पहले से दूसरे एग्जाम में गारंटेड जॉब अचीव कर लोगे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर जरूर करना, चैनल को फटाफट से लाइक ठोको, सब्सक्राइब ठोको। जय हिंद।